Hello guys, welcome to RN education channel. सभी बच्चों का मैं R.N Education channel में स्वागत करता हूं। बच्चों, मैं आज आपको सब समय, चाल और दूरी का क्वेश्चन बताऊंगा। मेरे वीडियो को स्किप मत करिएगा, शुरू से लेकर के आखिरी तक देखिएगा। देखो बच्चों, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन में दिया है कि कोई रेलगाड़ी एक खंभे को 20 सेकंड में और 320 मीटर लंबे एक पुल को 36 सेकंड में पार कर लेती है, तो रेलगाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करो। तो हम इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे Solve करना है आप ये देखेंगे, कैसे हम इसको Solve करेंगे। बच्चों देखो, ये जो रेलगाड़ी जो है एक पुल को 320 मीटर लंबे एक पुल को 36 सेकंड में पार किया, इसका मतलब रेलगाड़ी की जो लंबाई, कुल लंबाई होगी 320 मीटर होगी। और अब इसमें ये देखेंगे कि एक रेलगाड़ी एक खंभे को 20 सेकंड में पार करती है, तो ये 36 सेकंड में ये पार कर लेती है 36 सेकंड में, और इसको जो कर रहा है कि 36 सेकंड में पार कर लेती है, तो इसमें कितने का अंतर हो रहा है, तो 36 में से हम जो हमारा समय जो लग रहा है इतना जो है वो समय बराबर हो जाएगा 36 सेकेंड में से 20 सेकेंड घटा देंगे, तो ये हो जाएगा, क्या होगा, ये होगा 16 सेकेंड। अब ये 16 सेकेंड को कितने मीटर में लंबे पुल को पार कर रही है, तो हम लिखेंगे कि 16 सेकेंड में रेलगाड़ी पुल को पार करती है, रेलगाड़ी एक पुल को पार करती है। कितने में करती है, पुल को पार करती है 16 सेकंड में एक रेलगाड़ी एक पुल को पार करती है कितने मीटर में, ये जो हमारा दिया है 320 मीटर पुल को पार करती है कितने में, ये जो है 360 मीटर, 360 मीटर पुल को पार करती है, 360 मीटर में पार करती है। तो एक सेकंड में उसको पार करने में, एक सेकंड में पार करती है, में पार करेगी, पार करती एक सेकेंड में पार करती है। तो इसको क्या करेंगे कि 360 में और 16 से 360 नहीं है 320, 320 में 16 से भाग दे देंगे तो 16 गुना 32, 32 क्या हो जाएगा, ये 20, तो 20 क्या होगा मीटर प्रति सेकेंड। अब हमको इसको चाल करा किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात कीजिए, तो हमको मालूम है कि 20 मीटर प्रति सेकेंड को यदि हम इसमें कन्वर्ट करेंगे तो उसको हमको भाग देना होगा 8/15 से भाग दे देंगे, तो ये हो जाएगा 60 9 18/5 से, तो यह हो जाएगा 20 20 होगा और इंटू अब ये हो जाएगा 20 into 18/5 kilometre per hour. क्योंकि हम जानते हैं कि यदि हम मीटर प्रति सेकेंड को हम चेंज करते हैं किसमें, चेंज करते हैं किलोमीटर प्रति हावर में, तो हमको कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हमको 18/5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो 5 4 जा 20 और ये हो जाएगा 72 किलोमीटर पर हावर। एक बार और देख लीजिए। देखिए बच्चों, इसमें क्वेश्चन में क्या दिया, अच्छा समय जो है हमें कर रहा है कि समय कितना दिया है, ये 36 सेकेंड जो में पार कर लेती है और खंभे इसको 20 सेकेंड में, तो इसमें कितने का अंतर हो रहा है, इसमें अंतर हो रहा है 16 सेकेंड का। और 16 सेकेंड में गाड़ी पुल को पार करती है 320 मीटर, 320 मीटर लंबे पुल को पार करती है, तो एक सेकेंड में कितना पार करेगी, तो 320 बटे में 16 हो जाएगा और 16 गुना 32 20 मीटर पर सेकेंड, एक सेकेंड में 20 मीटर की दूरी तय करेगी। तो अब कह रहा है कि इसकी 4 किलोमीटर प्रति घंटे में बताइए, तो मीटर पर सेकेंड को हमने चेंज कर दिया किलोमीटर प्रति हावर में, किलोमीटर के प्रति घंटा, सेकेंड नहीं है किलोमीटर प्रति हावर है। तो इस तरह से 5 4 जा 20, 18 4 जा 72 किलोमीटर पर हावर हो गया। तो यदि मेरे प्यारे बच्चों, यदि आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया होगा तो आप मेरे चैनल को और सब्सक्राइब करिएगा। बच्चों कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से जरूर सूचित करिएगा। जितने भी मेरे न्यू सब्सक्राइबर मेरे चैनल को देख रहे हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि बेल के साथ साथ आपको जरूर प्रेस करें, जिससे जब भी मैं आपको वीडियो अपलोड करूं जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो आप कमेंट के द्वारा जरूर बताइएगा बच्चों को आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मैं आपको इसी प्रकार का टिप्स हमेशा बताता रहूंगा। तो गुड नाइट, thank you आज को वीडियो।